कराची वालों के तोफ़ा मिला था जदीद बसों का उसके बाद अचानक से सुभाई वजीर ट्रांसपोर्ट शर्जी लिनाम मेमन साहब की जानिब से एक एहम एलान किया गया और बताया गया कि मुकमल एलेक्ट्रिक बसे जो हैं कराची में लाई गई है यह मेरे अकब में आप वह बस देख सकते हैं यह वह बस नहीं है यह पचास बसे इप्तिदाई तोर पर कराची आई है जिनमें से दस बसों का आज सड़कों पे लाया गया है इसका ट्राइल किया गया है अगर हम दीद सहुलियात है यह वाई-फाई की सहुलत है कुशादा सीट्स है इस बड़ा है और सबसे एहम बात यह कि जितने भी हमने पब्लिक ट्रांसपोर्ट्स देखी उनमें जो नशिस्ते होती हैं जो सीट्स होती है जबके इस बस में कुशंग वाली सीट है जो कि यकिनी तो है कि एक साल के अंदर-अंदर ही कराची वाले इस बस से भी फाइदा उठा से क्या समझते हैं यह कराची के जो सड़के हैं मुर्तजाब आपने का तो कि मैं सड़के बना रहा हूं समझते हैं कि यह उस सड़कों पे चलने के काबिल है देके थोड़ा से ही हो गए तो उन्हें चला दिया गया यह जो बस है यह काफी बड़ी बस है यह पीपल्स बस से भी जो है वो कुछ मीटर बड़ी बस है 18 से खालब बीस मीटर की यह बस है तो इसके लिए जो सड़के दरकार हैं वो बिलकुल सीधी सड़क होनी चाहिए जैसे के शाराई फै सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगर यहां से अंदर दाखिल होंगे तो यह आप देख सकते हैं इस वक्ति यहां से यहां से मुक्तलिफ नहीं यह उसी तरीके से डिश बोर्ड दिया गया है अगर डिश बोर्ड की बात करें ब्रैवर भी जो है वो आप इस वक्त आम तरद से देख सकते हैं कि आप अंदर मीडिया के लोग इस वक्त रिपोर्टिंग कर रहें लेकिन यह वो बसे हैं जो शेरियों के लिए तोफा देगी बड़े अच्छा तोफा एक्रेजियों के लिए और शेरियों के बात करें 32 सीटे होंगी इसमें और उसके अलावा नवे अफराद यहां पर इसमें सफर कर सकेंगे सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें पेट्रोल नहीं इसमाल होता इस वक्त हमारे साथ अरभाव चैन्डियों मुझे तरभाव क्या कहेंगे सिंदुक मत की जानिब से यह तोफा दिया गया है इस पे आप क्या कहेंगे मेरे बड़ी अच्छी बात है आराम दे हैं हैर कर्डि बात है जिसका हास ख्यालक है और से अच्छी बात है कि ड्राइवर और जो इसका क्लेनर है यानि क्लींडर वो पड़े लिखे होंगे और अदब से बात करेंगे जिसका शहरियों की सबसे ज्यादा ज़रूरत है माकूल किराया खुबसूरा सफर आखों को भार रही है गाड सिल किया जाएगा क्योंकि एक जगा पचास बसे तो चल नहीं पाएंगी पचीस पचीस या फिर पद्रा पद्रा बसिस करके मुक्तलिब रूर्स पे चलाए जाए कराची अब शहर नहीं रहा आप मुल्क है जितनी भी बसे चलाव कम है अच्छा सड़कों के हिसाब से समझ कर पाई भी है वो भी पेश किया ठीक है यह अच्छी बात किये कि सड़कें जो होना लाजमी है सड़कें अगर होंगी तो शहर में यह बसें नहीं यह चलेंगी तो आप इस वक्त बेख सकते हैं कि यह बसें बाहिए रही थे इस वक्त सेकिन्ड गेट पे इस वक्त में वज़ूर अफराद और बुरे लोगों के लिए ये निशानी भी दी गई है तो आप ये देख सकते हैं ये बसेज तो इस वक्त आप इसन बसों बसेज को देखें ये बसेज जो अब कराची में आएंदा रेड बसेज के बाद वाइड बसेज जो है वो दोड़ते हुए करुआंगे बसेजय होती हैं का मेंर के बाते हैं, जापना आपका सोबयाब और ससार दिए हैं दोड़ हैं के वेड़ खना है, क發現 ठेल है, तो जाह ठीकिक कंवस बसेफँशने जाया की फोगशने चाल बवसेफज हैं को अबसें आपका गण्单 दियों और स् speciallyξी हैं तो